NFT क्या है? NFT है Non-Fungible Tokens इसको समझने के लिए हम जानेंगे कि Fungible क्या है Fungible मतलब for example एक आदमी के पास 20 रुपे का नोट है और आपके पास 10 रुपे के 2 नोट है तो अगर आप दोनों को Swap कर लेते हो तो कोई फरक नहीं पड़ता है उसकी value से किसी को कोई फरक नहीं पड़ता तो ऐसे transactions को कहते है Fungible transactions Non-Fungible एक ऐसी चीज हो गई महिंदर सिंग दूनी की T-shirt है मार्केट में आपको 1000 रुपे में easily मिल जाएगी पर अगर आपको पता चले कि वही shirt महिंदर सिंग दूनी ने World Cup 2011 के final में पहनी थी तो अच्छानक से उस shirt की value बहुत ज़ादा हो जाती है इसलिए इन सारी चीजों को भी वो auctions में लगाते हैं और कुछ-कुछ अच्छे कामों में उन auctions के पैसों को लगाया जाता है अब अगर महिंदर सिंग दूनी चाहे उस t-shirt को ना बेच के कि उसकी digital ownership किसी को दे तो उस process को जो digital ownership है उसको हम कहते है non fungible token